नमस्ते सभी को, सभी का हिंदी सत्र में स्वागत है। नमस्ते गोपाल भैया।
नमस्ते भैया। सभी का स्वागत है इस सुबह के सत्र में, मॉर्निंग सेशन में, जिसमें हम लोग स्टेप वन टू स्टेप सिक्स तक की बात कर रहे हैं। अपने को ऑब्जर्व करने की बात कर रहे हैं, अपने को देखने की बात कर रहे हैं और हर बार देखते हुए अपने में देखने की डेप्थ बढ़ा रहे हैं, शार्प कर रहे हैं अपने को। तो डेप्थ बढ़ाने का मतलब यही है कि पहले मुझे जो दिख रहा था उतना ही मैं देख पा रहा था, अब मैं आशा, उसके पीछे विचार, उसके पीछे भाव, उसके पीछे संस्कार, मान्यता, और फिर वास्तविकताओं को देखकर उन मान्यताओं को ठीक करना, इवेल्युएट होने देना। इस तरह से हर बार हम लोग का देखने का जो डेप्थ है वो बढ़ता जा रहा है, है ना, हम लोग उस पर ध्यान दे रहे हैं। तो इसी क्रम में मैं वन टू सिक्स तक का जस्ट ब्रीफ एक बार रख देता हूँ, फिर सेवन्थ स्टेप पर मैं ध्यान दिला देता हूँ, फिर जो भी ऑब्जर्वेशन हम लोग के होंगे हम लोग आपस में शेयर कर लेंगे। तो स्टेप वन को देखेंगे तो स्टेप वन में हम लोग सिंपल ऑब्जर्वेशन का काम कर रहे हैं, अपने को देखने का काम कर रहे हैं, ध्यान देने का काम कर रहे हैं। और जब ऑब्जर्व कर रहे हैं तो ऑब्जर्वेशन का मतलब यही है कि जैसा हो रहा है वैसा देखना, है ना। तो उसमें कोई रिएक्शन नहीं देना, कोई प्लस माइनस नहीं करना है, केवल देखना है, जो हो रहा है उसको देखना है, जैसा हो रहा है वैसा देखना है। इसको हम लोग ऑब्जर्वेशन कह रहे हैं। तो हम लोग अपने को ऑब्जर्व कर रहे हैं। और जब ऑब्जर्व कर रहे हैं तो कल भी इस बात पर काफ़ी डिस्कशन हुआ था, इससे पहले भी डिस्कशन हुआ था कि बाहर की परिस्थिति चाहे अनुकूल हो चाहे प्रतिकूल हो, हम अपने में देखने का काम कंटिन्यूअस कर रहे हैं, हर पल कर रहे हैं, हर क्षण कर रहे हैं। तो प्रतिकूल परिस्थिति में तो ध्यान जाता ही है, अनुकूल परिस्थिति में भी हम अपने ऊपर ध्यान बना के रखे हुए हैं कि मेरे में क्या भाव चल रहा है। इतना ध्यान रखते हुए फिर स्टेप टू थ्री में हम लोग मूल्यांकन कर रहे हैं कि ये जो चल रहा है ये मुझे सहज स्वीकार है कि नहीं, इसकी मैं निरंतरता चाहता हूँ कि नहीं, इस भाव से मैं सहज हूँ कि असहज हूँ, सुखी होता हूँ दुखी होता हूँ। ये हम लोग अपने से पूछ रहे हैं और हम लोग इस बात पर बार बार ध्यान दे रहे हैं कि जब ये सब पूछ रहे हैं तो अपने में कोई रिएक्शन नहीं दे रहे हैं, है ना। अगर सहज स्वीकार है तो भी उसको फिर से देख रहे हैं, सहज स्वीकार नहीं है तो भी फिर से देख रहे हैं, रिएक्शन नहीं दे रहे हैं।
और रिएक्शन जब बोलते हैं तो वो हमेशा निगेटिव रिएक्शन की बात नहीं हो रही है, पॉजिटिव भी रिएक्शन की बात हो रही है। पॉजिटिव रिएक्शन का मतलब है जो अच्छा लग रहा है उसको बनाए रखने की जिद। निगेटिव रिएक्शन का मतलब है कि जो अच्छा नहीं लग रहा है उसको हटाने की जिद, कि अब इसको हटा देते हैं। तो ये दोनों ही रिएक्शन नहीं कर रहे हैं, है ना। तो उसको एक ही शब्द से बोले हैं रिएक्शन। तो ये दोनों ही नहीं कर रहे हैं, सिर्फ ऑब्जर्व कर रहे हैं, ऑब्जर्व करते हुए मूल्यांकन कर रहे हैं, अपने से ये बात पूछ रहे हैं कि सहज स्वीकार है कि नहीं है। तो स्टेप टू थ्री में इतना करने के बाद हम लोग स्टेप फोर पर आ रहे हैं और स्टेप फोर पर हम लोग ये बात कर रहे हैं कि अब जो मेरे में चल रहा है, मैं सहज हूँ, असहज हूँ, सुखी हूँ, दुखी हूँ, जो भी स्टेट है मेरा, जो भी चल रहा है, उसका निर्णय कैसे हो रहा है। बाहर की परिस्थितियों से उसका निर्णय हो रहा है, व्यक्ति से उसका निर्णय हो रहा है, या मैं उसका निर्णय ले रहा हूँ, मैं जिम्मेदार हूँ। तो ये फोर्थ स्टेप को देखेंगे तो इस अर्थ में महत्वपूर्ण है कि अगर हमको लग रहा है कि बाहर की परिस्थितियों से मेरे में निर्णय हो रहा है, तो हमारा पूरा कल्पनाशीलता की जो शक्ति है वो बाहर चीज़ों को ठीक करने में लग जाएगी। हमको लग रहा है कि कोई व्यक्ति के कारण मेरे में ये हो रहा है, तो हम उस व्यक्ति को ठीक करने में लग जाएँगे। लेकिन अगर हम इस बात को देख पा रहे हैं कि हमारे में जो चल रहा है उसका निर्णय मैं ले रहा हूँ, तो फिर मैं अपने ऊपर ध्यान देना शुरू करूँगा कि अगर निर्णय मेरा है तो मैं अपने ऊपर ध्यान देता हूँ। फिर एक बार ये तय हो गया है जिस क्षण भी कि ये निर्णय तो मेरा ही था, अब उस निर्णय मेरा है तो हम अब ये तय कर रहे हैं कि ये निर्णय का आधार क्या है, समझ है या समझ के अभाव में मान्यता है। क्योंकि मैं निरंतर सुखपूर्वक जीना चाहता हूँ, तृप्तिपूर्वक जीना चाहता हूँ, तो मेरे में ऐसे निर्णय क्यों हो जा रहे हैं जो सहज स्वीकार नहीं है, अन्यथा भाव मेरे में क्यों बन जा रहे हैं। इस बात को समझने के लिए स्टेप फाइव में हम लोग देख रहे हैं कि इसका मतलब ये हुआ कि निर्णय लेते समय ना सही का रेफरेंस मेरे पास नहीं है, ना सही समझ का रेफरेंस नहीं है, बल्कि किसी मान्यता के रेफरेंस से स्टार्ट हो जाता है। ये जो मान्यता के रेफरेंस से स्टार्ट हो जाता है तो इसका मतलब हमारे मान्यताएँ जो हैं वो सही के अर्थ में नहीं बनी हुई है। तो जो मान्यताएँ सही के अर्थ में बनी होंगी उतने में सही भाव विचारा जाता है, जितनी मान्यताएँ सही के अर्थ में नहीं है उनसे अन्यथा भाव विचारा जाता है। तो फिर हमको ये पता चलता है कि जो मैं निश्चितता चाहता हूँ अपने भाव में, अपने निर्णय में, बेसिकली वो मान्यताएँ अभी फिक्स नहीं है, अन्यथा मान्यताएँ भी मेरे में बनी हुई हैं, इसलिए वो निश्चितता नहीं आ पाती है।
तो यहाँ से इस बात की क्लैरिटी होती है कि अब सही को समझना, सही वास्तविकताओं को ठीक से देखना, ये मेरी आवश्यकता बन गया है। क्योंकि जितना जितना मैं वास्तविकताओं पर ध्यान दूँगा, उतना उतना मेरे में जो अन्यथा मान्यताएँ हैं वो इवेल्युएट होंगी, है ना। तो होंगी, ये इंपॉर्टेंट बात है। हमको सही पर ध्यान देना है, इवेल्युएशन होने लगेगा, मान्यताएँ जो हैं अन्यथा वो इवेल्युएट होने लगेंगी, ये एक महत्वपूर्ण बात है। तो ध्यान समझ पे देना है, ध्यान सही पर देना है, ध्यान वास्तविकताओं को देना है। तो सहअस्तित्व, संबंध और व्यवस्था, इस अर्थ में जब हम ध्यान देंगे तो अन्यथा जो भी बना है वो धीरे धीरे ग्रेजुअली इवेल्युएट होने लगेगा। और जैसे जैसे वो इवेल्युएट होने लगेगा, हमारा भाव स्थिर होने लगेगा, उससे विचार सिंक्रोनाइज होने लगेगा, फिर व्यवहार कार्य और व्यवस्था में भागीदारी होना, ये सब उसका एक नेचुरल आउटकम है, जिसको हम लोग वैभव बोल रहे हैं, वैभव के रूप में। तो स्टेप फाइव में देखेंगे तो एक इंपॉर्टेंट बात है कि अब यहाँ से इस बात की आवश्यकता बन रही है कि अब सही को समझना है, अन्यथा मेरी जो निरंतर सुखपूर्वक जीने की चाहना है वो पूरी नहीं हो पा रही है, क्योंकि कुछ ना कुछ निर्णय मान्यताओं से हो जाते हैं, तो मेरे में गैप हो जाता है। तो इसलिए अब सही को समझना मेरी एक आवश्यकता हो गया है। अब ये आवश्यकता हो गया है, अब मेरा ध्यान जाएगा। तो ये इस अर्थ में एक महत्वपूर्ण बात है। तो जब समझना आवश्यकता हो गया है तो हम ये समझ रहे हैं कि मेरे लिए कौन सा भाव सहज है, किन भाव की निरंतरता चाहते हैं। तो अपने से पूछ रहे हैं बार बार कि कौन सा भाव मुझे सहज स्वीकार है, संबंध का कि विरोध का, व्यवस्था का अव्यवस्था का, सहअस्तित्व का या संघर्ष का। और जब अपने से पूछते हैं तो हम ये देख पाते हैं कि भाव तो संबंध का ही सहज स्वीकार है, व्यवस्था का ही सहज स्वीकार है, सहअस्तित्व का ही सहज स्वीकार है। लेकिन अपनी तरफ से तो ये बात है कि हम लोग इसको एक्स एज इट इज मान ना लें, उस समय पूछ के देखें और देखें क्या आंसर आता है। तो जब आंसर आए तब उसको ठीक से देखें, क्या यही आंसर आ रहा है कि संबंध का भाव सहज स्वीकार है, व्यवस्था का भाव सहज स्वीकार है, सहअस्तित्व का भाव सहज स्वीकार है। अगर ये उस समय हम देख पाएँगे कि हमको यही भाव ही सहज स्वीकार है, यही सहज है हमारे लिए, तो फिर हम इन भाव की निरंतरता चाहते ही हैं, क्योंकि हम निरंतर सुखपूर्वक जीना चाहते हैं। इसलिए इन भावों को सुनिश्चित करने के लिए मुझे तीनों को समझने की आवश्यकता है, संबंध को, व्यवस्था को, सहअस्तित्व को। तो इसका मतलब है कि मुझे संबंध और संबंध में अपनी भागीदारी के चिंतन की आवश्यकता है, संगीत व्यवस्था के बोध की आवश्यकता है, सहअस्तित्व के अनुभव की आवश्यकता है। तो स्टेप वन से देखेंगे, जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जा रहे हैं हमारी यह आवश्यकता बनती जा रही है कि संबंध, व्यवस्था और सहअस्तित्व, इस पर ध्यान देना है, इसको समझना है। तो संबंध को समझना है, उसमें भागीदारी का चिंतन को देखना है, व्यवस्था का बोध भी मेरी एक आवश्यकता है और सहअस्तित्व का अनुभव भी मेरी एक आवश्यकता है। अब ये आवश्यकता के रूप में दिखने लगा है।
तो इस तरह से देखेंगे क्योंकि मेरी आवश्यकता के रूप में दिखने लगा है, इसलिए मेरा ध्यान जाना एक सहज बात होने लगेगी, क्योंकि यही मेरी आवश्यकता भी है निरंतर सुखपूर्वक जीने के संदर्भ में। तो इसलिए अब हम सही समझ के आधार पर संबंध, व्यवस्था, सहअस्तित्व का भाव, इस पर ध्यान देना चालू करते हैं। जब इस पर भाव ध्यान देना चालू करते हैं तो हमारी जो कल्पनाशीलता है उसमें व्यवस्था में भागीदारी के अर्थ में चित्रण फैलता है, फिर उसको पूरा करने के लिए हम विचार करते हैं, फिर उसके लिए कुछ सिलेक्शन करते हैं, उस सिलेक्शन का बाहर रिफ्लेक्शन देखेंगे तो व्यवहार कार्य के रूप में दिखेगा। अब ये नेचुरल होने रहा है क्योंकि मैं सहअस्तित्व, व्यवस्था और व्यवस्था में भागीदारी इस पर ध्यान दे रहा हूँ, इसलिए मेरे चित्रण में व्यवस्था के अर्थ में ही फैलना, भागीदारी के अर्थ में ही फैलना, उसी के अर्थ में विश्लेषण करना, फिर उसी के अर्थ में सिलेक्शन करना। अब रूट देखेंगे तो क्लियर हो गया है, अब उसमें कोई अन्यथा प्रश्न नहीं है, अब ये नेचुरल बात हो गई है। इसलिए ये करते हुए मैं अपने में सहज बना रहता हूँ। इसके साथ हम लोग इस बात को और देख रहे हैं कि संबंध, व्यवस्था और सहअस्तित्व का भाव हमका सहज स्वीकार ही है, ये हमने स्टेप सिक्स में देखा। अब सेवन में हम ये देख रहे हैं कि अब हमको सुनिश्चित करना है कि इस क्षण जो मेरा भाव है वो संबंध का है कि विरोध का है, व्यवस्था का है अव्यवस्था का है, सहअस्तित्व का है कि संघर्ष का है। अब मैं इंश्योर कर रहा हूँ बार बार, है ना, व्यवस्था पर ध्यान दे रहा हूँ, सहअस्तित्व पर ध्यान दे रहा हूँ, व्यवस्था में भागीदारी का चिंतन कर रहा हूँ और इस बात को इंश्योर कर रहा हूँ ऑब्जर्व करते हुए कि इस समय मेरा भाव क्या है, इस क्षण मेरा भाव क्या है, ये मैं सुनिश्चित कर रहा हूँ। ये स्टेप सेवन में हम लोग कर रहे हैं, है ना। और सेवेंथ बी में देखेंगे, अब मैं ये देख रहा हूँ कि मैं सही भाव के पक्ष में निर्णय ले रहा हूँ, और जब जब मैं सही भाव के पक्ष में निर्णय लेता हूँ तो मैं आराम में रहता हूँ, संगीत में रहता हूँ, सुखी रहता हूँ। और मैं ये भी देख पाता हूँ कि जब मैं संबंध, संगीत और सहअस्तित्व को संपूर्णता में समझता हूँ तो मैं अपने सही समझ के आधार पर सही भाव का निर्णय ले पाता हूँ। इस क्षण भी ले पाता हूँ, अगले क्षण भी ले पाता हूँ और फिर हर क्षण ले पाता हूँ। ये हर क्षण ले पा रहा हूँ, अब मैं निरंतर सुखी रहता हूँ, क्योंकि अब मेरा जो निर्णय हो रहा है वो संबंध, व्यवस्था और सहअस्तित्व के अर्थ में हर पल हर क्षण हो रहा है। यहाँ से मेरा निरंतर सुख बना रहता है। इसलिए मुझे अपने विकास के लिए, अपने इवोल्यूशन के लिए संबंध, व्यवस्था और सहअस्तित्व की समझ और इसके साथ संबंध, व्यवस्था और सहअस्तित्व का भाव विचार, ये स्वयं में सुनिश्चित करना है। अब ये करना है, ये मेरी आवश्यकता के रूप में दिख रहा है, तो अब मैं उस पर हल पर ध्यान दे रहा हूँ, हर क्षण ध्यान दे रहा हूँ। ऐसा अगर मैं करता हूँ तो मैं स्वयं में भी सुखी रह पाता हूँ और दूसरों के लिए भी सुख का है ना सोर्स बन पाता हूँ, एक वातावरण बन पाता हूँ जिसमें दूसरे भी मुझसे प्रेरणा लेते हैं।
इतनी बात हम लोग स्टेप वन टू सेवेंथ में कर रहे हैं, ब्रीफली मैंने रखा है। तो इसमें अब हम लोग का जो ऑब्जर्वेशन होगा हम लोग उसको शेयर कर सकते हैं, और हर बार ऑब्जर्वेशन से हम सबका म्यूचुअल ग्रोथ तो होता ही है। नमस्ते भैया, नमस्ते जी।
नमस्ते। नमस्ते सभी को। भैया मेरी आवाज ठीक से आ रही है?
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल साफ आ रही है।
जी जी। भैया अभी अभी जो थोड़ा डिस्कशन चल रहा था, आप अच्छे से समझा रहे थे, वहां पर एक चीज मुझे थोड़ी सी अ, मेरे अपने लिए कंफ्यूजन लग रहा है, रिस्पॉन्स एंड रिएक्शंस। आपने जो बताया कि हम सारी चीज में रिएक्शन जो देते हैं, तो कभी पॉजिटिव रिएक्शन भी होता है, कभी नेगेटिव रिएक्शन भी होता है। तो भैया मैं जो अभी तक समझ पा रहा हूँ कि अगर मैं डेफिनेट कंडक्ट है, अनकंडीशनल है, तो ये जो भी मेरा फीलिंग है it is in response not the reaction.
हम्म।
तो क्या ये सही है कि दोनों मेरे रिएक्शन में ही चलते हैं? आपने जो अभी पॉजिटिव निगेटिव बताया ना, उस पर थोड़ा मुझे कंफ्यूजन है, please. Because because I am working for the happiness, मतलब मैं हैप्पीनेस के साथ ही सब कर रहा हूँ, संबंध, व्यवस्था, सहअस्तित्व। लेकिन इसमें ये रिएक्शन जो वर्ड है वो जो मुझे, मैं अपने लिए रिस्पॉन्स देख रहा हूँ, तो थोड़ा इस पर आप बताएंगे या फिर भी ये रिएक्शन ही है पॉजिटिव या निगेटिव, प्लीज। जी भैया, थैंक यू।
जी, तो उसको मैं एक एग्जाम्पल के थ्रू रख देता हूँ, है ना, तो हो सकता है हम सबका ध्यान जाए।
जी जी जी।
तो जब रिस्पॉन्स की बात कर रहे हैं तो ये कह रहे हैं कि अब मैं सहअस्तित्व, व्यवस्था और संबंध, इसके साथ भाव का निर्णय ले रहा हूँ, है ना, और उस भाव के निर्णय के साथ मैं विचार चला रहा हूँ।
जी।
और जब व्यवस्था और सहअस्तित्व और संबंध के साथ मैं भाव विचार रख रहा हूँ तो दूसरे में कैसे सहयोगी होऊंगा, ये मेरे विचार में फैलेगा।
हम्म, जी।
ये जो मेरे विचार में फैल रहा है और उसके साथ जो मैं इंटरेक्शन कर रहा हूँ, ये रिस्पॉन्स है।
जी।
रिएक्शन में क्या है कि अब मेरा आधार जो है वो सहअस्तित्व, व्यवस्था, संबंध नहीं है, मेरी मान्यता है। तो जैसे घर में चार लोग हैं, कोई मेरे अकॉर्डिंग काम करता है, मेरी बात इमीडिएटली मान लेता है, तो हमको लगता है ये मेरे साथ होना चाहिए,
जी। हम्म, जी। हम्म,
उसके साथ हमको बैठना अच्छा लगने लगता है।
जी।
कोई दूसरा व्यक्ति है जो मेरी बात को बार बार काट देता है, आर्गुमेंट करने लगता है, देने लगता है, तो हमको लगता है इस व्यक्ति से दूर रहना ज़्यादा सही है।
हम्म, जी बिल्कुल, हाँ हाँ। जी।
तो एक के लिए हम बनाए रखना चाहते हैं अपने साथ, दूसरे को अपने से दूर रखना चाहते हैं।
हम्म, जी।
ये दोनों रिएक्शन है। लेकिन जब हम यहाँ से जाएंगे, सहअस्तित्व और व्यवस्था और संबंध से देखेंगे, तो मैं देखूंगा संबंध में मेरी भागीदारी क्या है, तो संबंध में मेरी भागीदारी तो विश्वास के भाव से होगी, सम्मान के भाव से होगी, स्नेह के भाव से होगी।
अच्छा। जी।
अब मैं घर में जितने भी लोग के साथ इंटरेक्शन कर रहा हूँ या किसी के साथ भी इंटरेक्शन कर रहा हूँ तो विश्वास के भाव से इंटरेक्शन कर रहा हूँ, सम्मान के भाव से इंटरेक्शन कर रहा हूँ।
जी।
तो अब मैं उसके शब्दों को कुछ मान के नहीं रिएक्ट कर रहा हूँ, मैं उसके शब्दों से उसके पीछे के संस्कार को समझ के और उसमें भी सहअस्तित्व व्यवस्था और संबंध को समझने का पोटेंशियल है और उसका उस पर ध्यान चला जाए, इस अर्थ में इंटरेक्शन कर रहा हूँ।
जी।
तो इसमें इसको रिस्पॉन्स बोल रहे हैं।
जी जी। जी बिल्कुल। मतलब अगर मैं किसी दूसरे से कुछ पाकर या पाने की आशा रखकर, भले ही वो अच्छा हो या बुरा हो, <clears throat> अगर मैं व्यवहार कर रहा हूँ तो तो वो मेरा रिएक्शन ही है, whether it may be positive और it may be negative.
जी जी।
जी भैया बराबर है।
जी जी। जी जी जी।
हाँ अगर हाँ, लेकिन मैं अपने भाव को ठीक रखते हुए अ, वो, मतलब वो दूसरा भी मेरे जैसा है और अगर वो कुछ गलत कर रहा है तो उसकी कॉम्पिटेंस बढ़ाने के लिए अगर मैं संयोग के भाव से कुछ करता हूँ तो मेरा रिस्पॉन्स है।
हम्म हम्म। जी जी।
जी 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 थैंक यू.
हाँ, एक लाइन ये है जो आपने बोली है, एक लाइन तो ये है जो आपने बोली है, है ना?
नमस्ते सभी को। हाँ। जी।
एक और मैं उस लाइन को ठीक से रख देता हूँ, हालाँकि आप बोल वही रहे लेकिन मैं अपनी साइड से भी रख देता हूँ।
जी। जी जी बिल्कुल।
तो हम ये कह रहे हैं कि हमारा ध्यान सहअस्तित्व व्यवस्था और संबंध पे जब बना रहता है तो जो भाव होता है वो भाव अपने को सहज स्वीकार होता है,
जी। जी बिल्कुल।
क्योंकि सहअस्तित्व व्यवस्था और संबंध पे ध्यान बना हुआ है। अब इससे जो भाव बनेगा वो वही बनेगा जिससे दूसरे के सहयोग में भागीदारी हो सके। तो विश्वास का भाव, सम्मान का भाव, स्नेह का भाव, ये ही बनेगा क्योंकि हमारा ध्यान सहअस्तित्व व्यवस्था और संबंध पर है, है ना।
जी। जी बिल्कुल।
अब बनाने की भी जरूरत नहीं है, एफर्टलेसली यही भाव अपने में रहेगा,
हाँ। जी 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 बनाने की जरूरत नहीं है, करेक्ट।
है ना। अब अन्यथा चॉइस नहीं है कि मैं ये रखूँ कि ना रखूँ।
हाँ हाँ।
अन्यथा चॉइस तो तब रहती है जब हमारा ध्यान सहअस्तित्व व्यवस्था और संबंध पे नहीं है, तब बहुत सारी चॉइसेस हमारे में चलता है।
नहीं। जी।
तब हम सोचते हैं कि ये भाव रखें कि ना रखें, ये जो अपने में डिलेमा आ जाता है ना, इसके लिए ये भाव रखें कि ना रखें, या हम आर्गुमेंट के थ्रू सेट करते हैं रखना तो यही चाहिए।
हम्म हम्म।
तो उसमें दूसरे के साथ जो होगा वो होगा, हमारे में अंदर जो डिलेमा बना है उस क्षण हमको तो दुख फील होता ही है,
जी। बिल्कुल।
है ना। तो जब हमारा ध्यान सहअस्तित्व व्यवस्था और संबंध पे बना रहता है तो जो भाव अपने में आएगा वो तो उसी के अर्थ में ही आएगा।
तब उसमें अन्यथा कुछ का ऑप्शन ही नहीं है।
जी जी।
अब उस विश्वास, सम्मान, स्नेह का भाव, इसी के साथ ही मेरा विचार फैलेगा।
जी जी।
इस विचार के साथ उस व्यक्ति का ध्यान सहअस्तित्व व्यवस्था और संबंध पे चला जाए, क्योंकि यही प्रॉब्लम हो रही है, उसका ध्यान नहीं जा रहा है इसलिए स्लिप हो रहा है,
हम्म, बिल्कुल।
है ना। तो जिस पर ध्यान जाना चाहिए, अब मैं उस पर उसका ध्यान दिला रहा हूँ, इतना मैं कर रहा हूँ तो ये रिस्पॉन्स है।
जी जी।
अब इसमें मैं भी सहज हूँ और उसका सही की तरफ ध्यान दिला रहा हूँ, वो भी कंफर्टेबल रहेगा। जी, इसको रिस्पॉन्स है।
थैंक यू भैया। हाँ हाँ हाँ, लेकिन अच्छी बात मेरे लिए मैंने कल भी बताया ये है हमेशा ये जो भी तीन चार सेशंस में मैं रिपीट करके देख रहा हूँ, ऑब्जर्व कर रहा हूँ, तो मुझे हर बार रिस्पॉन्स ही लग रहा है, तो मैं उसमें से चूज करने की कोशिश कर रहा हूँ कि क्या, so maximum time I am getting responses और मैं अपने आप को हारमोनी में रख रहा हूँ, ऐसा मुझे लग रहा है।
जी जी
जी भैया नमस्ते। है ना?
जी ठीक है, बढ़िया बढ़िया।
जी।
नमस्ते भैया, नमस्ते।
थैंक यू, थैंक यू जी, नमस्ते सभी को, बढ़िया डिस्कशन, नमस्ते।
जी
नमस्ते भैया।
नमस्ते दीदी, नमस्ते जी।
भैया कल अम, मैं अ, घूमने गई थी सुबह, तो आम का पेड़ था, स- अम, इमली का पेड़, अम, जामुन का पेड़, ऐसे बहुत सारे अ, वहाँ पे अलग-अलग पेड़ थे और पक्षी भी थे, अ, पंछी भी थे। उन्होंने वो फल खा के नीचे गिरे हुए थे और पूरा फ्लोर ऐसे जमीन ऐसे अ, बिखरा हुआ था, खा पक्षियों ने जो फ्रूट्स खाए थे उसकी वजह से। और वहीं से मैं चल के जा रही थी, मेरे साथ भी एक दो लोग थे, तो सब कह रहे थे कितना गंदा करके रखा है, कितना गंदा करके रखा है, कैसे चले गए इसमें से पैर, अ, हम फिसल सकते हैं, इधर से चलो ऐसे। लेकिन जब वो बात कर रहे थे तो मैं बहुत शांत थी और मैंने ये खुद में एहसास हुआ कि नेचर का जो ये रूप है वो यहाँ पे सही तरीके से दिख रहा है कि जो अ, फ्रू- फल नीचे गिरे हैं वो जमीन पे जाएँगे और सॉइल को, अ, हमारी अ, भूमि को अच्छा बनाएँगे और फिर से वो पेड़ नरिश होगा। तो वो पूरा साइकिल मुझे वहाँ पे दिखने के वजह से मु- मुझ में तो बहुत हार्मोनी अ, मुझे महसूस हुई और जो लोग बात कर रहे थे उनका भी प्रभाव मेरे ऊपर नहीं पड़ रहा था। और मैं उनसे बात कर रही थी कि आप क्या चाहते हो, आप क्या चाहते हो। वो कंप्लेंट कर रहे थे तो मैं बोल रही थी कि आप क्या चाहते हो, तो नहीं नहीं ये पेड़ नहीं होने चाहिए, ये बहुत गंदा करते हैं, अ, ऐसा नहीं होने चाहिए। लेकिन मुझमें ऐसे भाव आया कि इनको समझ नहीं है इसलिए ये ऐसा कर रहे हैं, जब समझेंगे तो ऐसी बात नहीं करेंगे। ये ये मैं सोच के मैं बहुत हार्मोनी में रह पाई उस वक्त।
लेकिन इसी बात को मैं दूसरी घटना से जोड़ती हूँ जहाँ पे एक मनुष्य का दूसरे मनुष्य के साथ संबंध होता है कि बाहर कहीं जाना था और रिक्शा से जाना था तो वो मीटर ज्यादा चलने लगा, मतलब वो ज्यादा पैसे दिखा रहा था, तो मैं मुझमें वो इरिटेशन महसूस हुआ। मैंने उनसे बात की कि आपका मीटर फॉल्टी है और आप ज्यादा चार्ज लगा रहे हैं, यहीं पे रोक दो ना, मैं चल के चली जाऊंगी आगे जहाँ जाना है। तो अ, ये दोनों घटनाओं में एक जगह पे मैं खुद को आराम में पाती हूँ और एक जगह पे मैं अंतर्विरोध में पा, देखती हूँ। और व्यवस्था की तरफ जब ध्यान जाता है तो ये ध्यान में आता है कि ये सभी लोग ऐसे ही करते हैं, हर वक्त बाहर जाते वक्त अलर्ट ही रहना पड़ता है, आज क्या घटना हो जाएगी पता नहीं, तो हमेशा ही अलर्ट मोड में बाहर निक, निकलना पड़ता है। तो भैया यहाँ पे दूसरी घटना में जो अंतर्विरोध आया तो यहाँ पे मुझे व्यवस्था नहीं दिख रही है, सहअस्तित्व नहीं दिख रहा है, तो आप थोड़ा गाइड करेंगे भैया यहाँ पे।
जी दीदी, दोनों ही बातों को अ, मैं रख देता हूँ अपनी तरफ से, है ना। तो अभी अगर प्रकृति को देखेंगे ना, जो पूरा नेचर है और हम भी एक नेचर के भाग हैं, तो अभी पूरी प्रकृति को देखेंगे तो लोग व्यवस्था को सेंटर में रख के नहीं देखते हैं, अपनी अनुकूलता और प्रतिकूलता को सेंटर में रख के देखते हैं, है ना।
हम्म। हम्म।
तो बेसिकली अपने को सेंटर में रख के देखते हैं। तो जब ये अपने को सेंटर में रख के देखते हैं तो प्रकृति को अलग देखते हैं, अपने को अलग देखते हैं, डिवाइड कर लेते हैं।
जी।
वो देखने में ही इशू हो जाता है, परसेप्शनल इशू हो जाता है।
हम्म।
तो पूरी प्रकृति को अगर देखेंगे, ये पूरी प्रकृति में जो इतना सारा हमको दिख रहा है, पेड़ पौधे, आम, है ना, माउंटेन, झरने, ये सारी चीजें, तो अभी देखेंगे तो ये पूरी प्रकृति का जो रचना है ना, ये तो व्यवस्था के साथ ही हो रही है। हर इकाई अपने आप में व्यवस्था है और इकाइयां मिलके, क्रिया मिलके एक बड़ी क्रिया हो रही है। फिर वो बड़ी क्रिया मिलके और बड़ी क्रिया हो रही है, और बड़ी क्रिया मिलके और बड़ी क्रिया मिल रही है।
हम्म।
इस तरह से देखेंगे तो व्यवस्था में होते हुए हर इकाई बड़ी व्यवस्था में भागीदारी कर रही है और बड़ी व्यवस्था में भागीदारी कर रही है। और इस तरह से इतने तरह के पेड़ पौधे, है ना, माउंटेन, रिवर, रेगिस्तान, ये सब का संरचना होती जा रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन अब देखेंगे, व्यवस्था को ध्यान में रख के देखेंगे, आपको या किसी को भी ये बात ध्यान पे जाएँगी कि इसमें जो भी हो रहा है वो व्यवस्था के तहत ही हो रहा है।
जी।
तो झरने का गिरना हो रहा है, व्यवस्था के तहत हो रहा है, वो व्यवस्था में भागीदारी के तहत हो रहा है। रेगिस्तान का होना भी है तो व्यवस्था में है और व्यवस्था में भागीदारी के तहत हो रहा है। तो आम का भी नीचे गिरना है, जामुन का नीचे गिरना है, ये भी व्यवस्था से हो रहा है और व्यवस्था में भागीदारी के तहत हो रहा है।
हम्म।
उसमें पक्षियों का बनना है, है ना, पक्षियों का होना है, वो खा रहे हैं, आधा नीचे जा रहा है, इसको भी देखेंगे तो एक निश्चित नियम और व्यवस्था के तहत ही हो रहा है और भागीदारी के तहत हो रहा है।
हम्म। हम्म।
अब इस पूरी व्यवस्था में देखेंगे तो मनुष्य का जो इवोल्यूशन है, चैतन्य इकाई का भी और जड़ इकाई का भी, है ना, तो टोटल देखेंगे तो मनुष्य का ये भी व्यवस्था के तहत ही हुआ है।
हम्म।
तो हर इकाई व्यवस्था में भागीदारी निश्चित रूप से कर रही है, उसी निश्चितता के चलते मनुष्य का भी इवोल्यूशन हुआ है। अब जब मनुष्य का इवोल्यूशन हुआ है, यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन चैतन्य इकाई में जब देखेंगे तो चैतन्य इकाई में अगर अभी हमारा ध्यान ये सहअस्तित्व व्यवस्था और संबंध पे नहीं गया है तो हम विभक्त होकर देखते हैं, अपने को अलग देखते हैं, बाकी प्रकृति को अलग देखते हैं।
हम्म। हम्म।
एक तो अलग देखते हैं, ये बात है। दूसरा, क्योंकि हम सहअस्तित्व पर ध्यान नहीं दे रहे हैं, व्यवस्था पर ध्यान नहीं गया है, संबंध पर ध्यान नहीं गया है, तो हम ज़्यादातर समय अनुकूलता और प्रतिकूलता से चीज़ों को देखते हैं,
हम्म।
है ना? तो उस अर्थ में जब देखने जा रहे हैं तो वो जो जामुन है, आम है, पक्षी है, वो भागीदारी के अर्थ में नहीं दिख रहे हैं, उसको भी हम इंडिविजुअल देख रहे हैं।
हम्म। हम्म।
जब इंडिविजुअल देख रहे हैं तो हमको समझ में नहीं आ रहा ये हो क्या रहा है।
हम्म।
तो ये पूरा घटना देखेंगे तो ये पूर्णता में देखने ना देख पाने के कारण हो रहा है। तो हर पार्ट को हम पूरी व्यवस्था के साथ नहीं देखते हैं, हर पार्ट को इंडिविजुअली देख रहे हैं।
हम्म। हम्म।
जब इंडिविजुअली देख रहे हैं तो हमको समझ में नहीं आ रहा जो भी इंटरेक्शन हो रहा है,
हम्म। हम्म।
इसलिए हमारे अंदर ये बहुत सारे प्रश्न खड़े हो जाते हैं, है ना। तो इसलिए पूरा इशू सिर्फ इतना ही है कि हम हर चीज को संपूर्णता के साथ देखें, सहअस्तित्व व्यवस्था और व्यवस्था में भागीदारी के साथ देखें।
जी भैया।
उसके साथ देखेंगे तो एक एक इकाई का, चाहे वो प्राण अवस्था की इकाई हो, चाहे जीव अवस्था की इकाई हो, चाहे पदार्थ अवस्था की इकाई हो, चाहे ज्ञान अवस्था की इकाई हो, हर इकाई को उसकी भागीदारी के साथ देख पाएंगे। तो उसको भी भागीदारी के साथ देख पाएंगे, अपने को भी भागीदारी के साथ देख पाएंगे, तब हम ये सब अप्रिसिएट कर पाएंगे। आम का गिरना, है ना, पक्षियों का आधा खाना आधा इधर गिर जाना, ये सब हम अप्रिसिएट कर पाएंगे। तब हम कंफर्टेबली रहकर इस पूरी प्रकृति के साथ रह सकते हैं।
तो ये पूरी बात है। तो इसमें किसी का ध्यान नहीं गया व्यवस्था पर और वो पार्ट्स में देख रहा है तो उसको नहीं समझ में आ रहा है ये क्या हो रहा है, है ना।
हम्म।
तो जब जब आपका ध्यान या हम में से किसी का भी ध्यान व्यवस्था पे जाएगा तो हम उसको अप्रिसिएट कर पाएंगे। जब जब हम केवल अपने को सेंटर में ले आएंगे बाकी व्यवस्था को हटाकर, तो हम उससे अनुकूलता या प्रतिकूलता इतना ही देख पाएंगे
हम्म। हम्म हम्म,
ना। तो मूल बात इतनी है कि जब हम देख रहे हैं तो पूरी व्यवस्था, हर इकाई की होने की जो व्यवस्था है और उसकी जो भागीदारी है उसके साथ हम देख रहे हैं और उसके साथ अपने को भी देख रहे हैं कि नहीं, तो हम इस पूरी प्रकृति में जो भी हो रहा है उसको अप्रिसिएट कर पाएंगे, है ना। ये पूरी प्रकृति में जो हर तरह की इकाइयाँ आ रही हैं, इतना इवोल्यूशन हो रहा है, उस सबको हम अप्रिसिएट कर पाएंगे और उसको अपने साथ भी जोड़ के देख पाएंगे।
जी जी भैया।
तो पहले वाले भाग में इतनी बात है मेरे तरफ से, है
जी।
ना।
जी भैया।
जी। तो अभी क्या है कि लोग स्थूल को देखते हैं, वो व्यवस्था, इतनी क्रियाएं हो रही हैं, सूक्ष्म क्रियाएं हो रही हैं, व्यवस्था के साथ हो रही हैं, व्यवस्था में भागीदारी के साथ हो रही हैं, उस पर ध्यान नहीं जाता है, केवल स्थूल पर ध्यान जाता है। तो पेड़ पेड़ जैसा दिख रहा है ना, पेड़ व्यवस्था में, व्यवस्था में भागीदारी के साथ में, इस पर ध्यान नहीं जाता है।
हम्म।
तो हम समझ नहीं पाते हैं जो इंटरेक्शन हो रहा है ये क्या हो रहा है।
हम्म। हम्म हम्म
तो ये पहले वाले पार्ट का मैंने उसको एड्रेस करने का कोशिश किया है, है ना।
हम्म हम्म, जी।
बताइए इतनी बात ठीक लग रही है आपको कि नहीं?
हाँ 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 भैया, ये एकदम ठीक है। हाँ।
जी। अब दूसरी बात पर जब आएंगे तो दूसरी बात को देखेंगे तो जब हम ह्यूमन के साथ इंटरेक्शन कर रहे हैं, है ना, और उसको भी अगर देखेंगे ह्यूमन के साथ जब हम इंटरेक्शन कर रहे हैं
हम्म।
तो हमको ये समझ में आएगा कि इंटरेक्शन में जो निर्णय हो रहा है वो तो चैतन्य इकाई कर रही है, मेरे में भी चैतन्य इकाई में ही निर्णय हो रहा है, मैं ही कर रहा हूँ, और जो दूसरा व्यक्ति हमको दिख रहा है अभी उसमें भी चैतन्य इकाई है, उसमें भी निर्णय हो रहा है,
हम्म। हम्म।
है ना। अब उस निर्णय का आधार या तो मान्यता हो सकता है या समझ हो सकता है।
जी।
तो अगर व्यक्ति का ध्यान ये व्यवस्था पे नहीं गया है, सहअस्तित्व पे नहीं गया है, संबंध पे नहीं गया है, तो ज़्यादातर समय संभावना रहती है कि हमारा निर्णय किसी मान्यता के तहत या आशा के तहत हो जाए। और वो हम में भी पॉसिबिलिटी बनी रहती है, दूसरे में भी पॉसिबिलिटी बनी रहती है,
जी। हम्म।
है ना। वो चैतन्य का इतनी पॉसिबिलिटी के साथ तो है ही, जब तक ये सब दिख नहीं गया तो।
हम्म। हम्म।
अब उसमें क्या है कि जब हम ऐसा होते हुए देखते हैं, है ना, तो हम अपने में ये तय कर सकते हैं कि अब ठीक है, ये व्यक्ति स्लिप हो रहा है, है ना, आशा के साथ इसका मीटर है जो भी है, अन्यथा कुछ कर रहा है, लेकिन हम अपने लिए तय कर सकते हैं कि अब हम इस व्यक्ति के साथ जब इंटरेक्शन करेंगे तो संबंध को ध्यान में रख के, संबंध में भागीदारी को ध्यान में रख के करेंगे या अन्यथा करेंगे।
हम्म। हम्म।
ये चॉइस के साथ हम है, तो देखिए अल्टीमेटली बताना तो उसको इतना ही है, ये ज़्यादा चल रहा है, है ना, और मुझे ठीक नहीं लग रहा है तो रोकना है।
हम्म। हम्म।
अल्टीमेटली तो यही बताना है, अभी वो व्यवस्था पे ध्यान जाए इतना तो स्कोप है नहीं भी वहाँ पर। तो अल्टीमेटली तो आपको यही बताना है, लेकिन जब बताते हुए हम अपने में क्या देख के बता रहे हैं, ये महत्वपूर्ण बात है।
जी।
जब हम इस बात को रख रहे हैं तो हमारा ध्यान किस पर बना हुआ है। तो अगर हमारा ध्यान सहअस्तित्व व्यवस्था, संबंध और संबंध में भागीदारी इस पर बना हुआ है तो ये बात हम स्नेहपूर्वक भी रख सकते हैं और फिर उसके रिस्पॉन्स को सुन सकते हैं पूरी तरीके से।
हम्म।
लेकिन इतना ध्यान नहीं रहेगा और हम किसी और आधार पर निर्णय लेंगे तो हमारे अंदर फिर वो रिएक्शन आता है और फिर उसको पूरा सुनेंगे भी नहीं और उसकी आधी बात में फिर हम आर्गुमेंट भी कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये एक्सीडेंट होने की संभावना फिर बनी रहती है साथ में,
हम्म।
है ना।
जी भैया। हम्म।
इतनी बात मुझे इसमें दूसरे वाले पार्ट में बोलनी है। बताइए।
यही बात भैया, बच्चे कॉपी करते हैं एग्जाम के वक्त, तो हम सुपरवाइजर है तो हम रोकते हैं उनको कि ये इलीगल है, ये नहीं होगा यहाँ पे।
जी।
तो वहाँ पे भी वही बात हो सक हो, है कि अ, सभी को अ, व्यवस्था और सहअस्तित्व का भाव नहीं है, तो ऐसी बात होनी है।
हाँ। हम्म,
और मेरा तो उसमें अ, यही भागीदारी है कि मैं जहाँ पे जिस रोल में हूँ वहां पे मेरी भागीदारी दिखाऊं, और लेकिन वो अ, अ, भाव के साथ, सही भाव के साथ दिखाऊं, अंतर विरोध ना हो। तो अ, यही सही है ना भैया, मतलब ऐसे ही इसमें जाना है।
हाँ जी, उसको भागीदारी जब कह रहे हैं ना,
हम्म। हम्म।
तो पूरी व्यवस्था और व्यवस्था में भागीदारी के साथ कह रहे हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए भी आपने कहा बच्चा चीटिंग कर रहा है,
हम्म।
उसको चीटिंग से रोक दे रहे हैं, ये एक भाग है कि कम से कम जो गलत कर रहा है उसको तो ना करें।
हाँ।
लेकिन दूसरा भाग है, अब ये जो पूरी व्यवस्था बनी हुई है, व्यवस्था में जो भागीदारी होनी है, है ना, और उस भागीदारी के साथ सिस्टम भी अलाइन हो जाए, उस सिस्टम के लिए मुझे काम करना है, ये मेरी भागीदारी है।
हम्म। हम्म। जी जी भैया।
तो अपने ऊपर ध्यान देते हुए इस पर ध्यान चला जाए कि ये जो अभी मनुष्य ने व्यवस्थित व्यवस्था और संबंध इस पर ध्यान नहीं गया है, तो जो सिस्टम बना है उसमें वो लैकिंग हो गया है,
हम्म।
तो उससे अलाइन हो जाए हमारे सिस्टम जो मनुष्य के बने हुए हैं, शिक्षा व्यवस्था है ना, प्रोडक्शन व्यवस्था जो भी है, उससे अलाइन हो जाए, इसमें मेरी भागीदारी है।
हम्म।
और ये करते हुए हमको ये दिख रहा है ये बहुत ही गलत हो रहा है, है ना, अपना भी संस्कार डिस्टर्ब कर दे रहा है, तो उसका रोकना, उसको रोकना, ये एक भाग है।
हम्म।
भागीदारी तो पूरी व्यवस्था को ध्यान में रखते हुए हो पाएगी।
हाँ भैया, यहाँ पे मतलब काम होना बाकी है। अ, मैं मेरी तरफ से तो लगी हूँ यूएचवी के साथ और मेरी भागीदारी कॉलेज के लेवल पे देख पा रही हूँ। तो सिर्फ ये अंतर्विरोध का जो भाव आता है उस वक्त आता है, इसके लिए मुझे काम करना है। और अगर मैं भागीदारी देख पाऊँ तो शायद वो अंतर्विरोध ना आए, ऐसे अ, मुझे अभी समझ में आ रहा है कि मैं, मेरी भागीदारी होनी चाहिए, ना कि मैं सिर्फ सोचते बैठूं कि ऐसा नहीं होना चाहिए करके।
तो अंतर्विरोध का भाव आता है क्योंकि उस समय हमारा ध्यान सहअस्तित्व, व्यवस्था और संबंध पे नहीं होता है, हम ध्यान उस पर होता नहीं है, तो कोई मान्यता के तहत हो जाता है फिर।
यही ठीक। हम्म। हाँ। हम्म, मान्यता को ही विश्लेषण करना जरूरी है भैया। ठीक है।
हाँ जी, तो जितना जितना ध्यान हमारा ये बना रहेगा सहअस्तित्व व्यवस्था संबंध पर, मान्यता का इवैल्यूएशन होना उतना होता रहेगा।
ठीक है, ठीक है भैया। थैंक हम्म। हम्म हम्म हम्म।
देखिए, मान्यताओं को पकड़ के इवैल्यूएशन करने जाएंगे तो, तो फिर वो और छेड़ने वाली बात है और फंसने वाली बात है।
हम्म।
हमको जिस रेफरेंस से वो इवेल्युएट होना है उस पर ध्यान देना है। तो हम सहअस्तित्व पर ध्यान बनाए कि नहीं, व्यवस्था पर ध्यान बनाए कि नहीं, संबंध पर ध्यान गया है कि नहीं, इस पर ध्यान बनाए रखेंगे हर पल हर क्षण, तो अन्यथा जो है वो धीरे धीरे इवेल्युएट होने लगेगा।
हम्म, जी जी भैया, मैं इसके
तो इस पूरे प्रोसेस को देखेंगे तो हमको कुछ करना है और कुछ होने लगेगा।
हम्म।
ये जो होने लगने वाला भाग है ना, उसको हम करने लगते हैं, और जो करने वाला भाग है उस पर ध्यान नहीं देते हैं, तो समस्या प्रॉब्लम होती है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। जी भैया।
तो करना ये है कि हर पल हर क्षण ध्यान देना है सहअस्तित्व व्यवस्था संबंध पर। होने क्या लगेगा, मान्यता इवेल्युएट होने लगेगी, भाव उस अर्थ में सही होने लगेंगे, वो विचार में सही अर्थ में फैलने लगेगा, ये होने लगेगा।
जी भैया, मैं इसके ऊपर काम करती हूँ भैया।
जी दीदी, ठीक,
ठीक, थैंक, धन्यवाद भैया।
नमस्ते दीदी।
नमस्ते भैया।
ठीक है, तो एक दो और भी हमारे साथ हैं लोग, उनका भी शेयरिंग ले लेते हैं।
जी भैया नमस्ते।
नमस्ते भैया, नमस्ते।
बस ये पूछना था, आपने एक शब्द यूज किया था वैभव, तो इसको थोड़ा समझना था वैभव क्या है और थोड़ा संस्कार क्या है।
जी जी,
संस्कार के पीछे आपने बताया मान्यताएं होती हैं, इस दोनों चीजों को
फिर से बोलिए भैया, आवाज करके फिर से बोलिए।
एक तो वैभव क्या है ये थोड़ा समझना था, आपने शुरुआत में कहा था।
हम्म,
दूसरा जैसे बताया कि संस्कार काम करते हैं, संस्कार के पीछे मान्यताएं काम करती हैं, तो ये संस्कार को भी थोड़ा और समझना है क्या है।
मैं सिंपल भाषा में उसको रख देता हूँ, है ना।
जी भैया।
तो संस्कार का मतलब यही है कि हमने अपने लिए जो बहुत महत्वपूर्ण मान लिया है, है ना। तो हमको लगता है ये मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अब हम उसी के आधार पर निर्णय लेते हैं जिसको हमने महत्वपूर्ण मान लिया है। ये जो मान लिया है बहुत महत्वपूर्ण, यही मेरा संस्कार है। अब ये वास्तविकता के अर्थ में भी हो सकता है, अन्यथा के अर्थ में भी हो सकता है, है ना। क्योंकि हमारे निर्णय देखेंगे तो जो विचार में चल रहा है उसके पीछे भाव है, भाव के पीछे देखेंगे तो संस्कार ही है। तो संस्कार कैसे बन गया है? क्योंकि हमने कहीं ना कहीं चीज़ों को स्वीकार लिया गहराई से कि यही सही है, ऐसे ही जीवन चलता है, यही वास्तविकता है, यही ऐसा ही अस्तित्व है, ऐसे ही लोग होते हैं, ऐसे ही जीना होता है, यही प्रैक्टिकल बात है। तो वो सब जो गहराई से हमने अपने में बिठा लिया है, जो मान लिया है, वही हमारा संस्कार है। अब जो मान लिया है वो अन्यथा हो गया, अब हम उसी से परेशान होते हैं। अब उसी को फिर से मानने को ठीक करना है, तो कैसे ठीक करेंगे? तो जो वास्तविकता है उस पर हमारा ध्यान चला जाए, पूरा अस्तित्व सहअस्तित्व पूर्वक है ये ध्यान चला जाए, उस सहअस्तित्व में हर इकाई व्यवस्था पूर्वक है ये ध्यान चला जाए, हर इकाई व्यवस्था पूर्वक है और व्यवस्था में भागीदारी चल रही है, कर रही है, हो रहा है, ये ध्यान चला जाए, और मेरी भी व्यवस्था में भागीदारी है, उस अर्थ में ध्यान हो जाए, तो जो संस्कार अन्यथा मान रखे थे वो धीरे धीरे इवेल्युएट होंगे, लूज होंगे, फिर हमारे निर्णय सही होने लगेंगे, है ना। अब इस निर्णय जो सही होने लगेंगे, इसके साथ जो मेरा भाव बनेगा, उसके साथ जो मेरा विचार बनेगा, उसके साथ जो मेरी व्यवहार का और व्यवस्था में भागीदारी होगी, ये जो बाहर दिखाई देगा कि अब मैं व्यवस्था में भागीदारी के तहत चल रहा हूँ, मैं विश्वास, सम्मान, स्नेह के भाव के साथ ही इंटरेक्शन कर रहा हूँ, प्रकृति से भी इंटरेक्शन कर रहा हूँ, तो नियम को ध्यान में रख के कर रहा हूँ। ये जो बाहर चल रहा है समझने के क्रम में, जो बाहर रिफ्लेक्शन आ रहा है, ये मेरा वैभव है। और जितना जितना मैं अपने में देख पाऊंगा, उतना उतना मैं बाहर ज़्यादा फैल के जी पाऊंगा। ये जो फैल के जी पा रहा हूँ, ये वैभव है। तो जैसे प्रेम का भाव होगा, प्रेम का भाव अपने में है तो हर यूनिट के साथ मुझे संबंध दिखाई देगा, चैतन्य इकाई के साथ भी संबंध दिखाई देगा, जड़ की इकाई के साथ भी संबंध दिखाई देगा। तो अब इतना हम फैल कर जी रहे हैं, है ना, हर किसी के साथ अनकंडीशनली उसके समझने में सहयोग करने के लिए तैयार हैं। व्यवस्था में जो भागीदारी करनी है, हर पर हर क्षण उस व्यवस्था में भागीदारी कर रहे हैं। तो ये जब बाहर जो हो रहा है, ये मेरा वैभव है, क्योंकि ये समझ के होने से वैभवित हो रहा है, नेचुरल हो रहा है, मुझे करना नहीं पड़ रहा है, यही होना ही है। तो जब विश्वास का भाव होगा, सम्मान का भाव होगा, तो क्या होगा? होना ही यही है कि मैं पूरकता के अर्थ में ही दूसरे के साथ इंटरेक्शन करूंगा। तो ये जितना फैलते जाएंगे उतना हमारा वैभव है।
जी।
और फैलेंगे कितना? जितना हम अपने में भाव को देख पा रहे हैं। तो प्रेम के भाव के साथ हमारा फैलाव पूरे प्रकृति और मनुष्य के साथ होने लगता है। वहां तक नहीं पहुंचे तो कुछ लोगों के साथ हो, हो पाता है।
जी।
स्नेह के भाव तक पहुँचे हैं तो कुछ ही लोगों के साथ फैलाव हो पाता है। ये जो बाहर फैलना है ना, ये पूरा वैभव है। जी भैया।
जी बहुत बहुत बढ़िया भैया, बहुत बढ़िया।
ठीक है।
भैया मैं भोपाल में आपके साथ था, आपको याद हो,
अच्छा।
अ, होटल रेजिडेंसी में जो सीएम राइज के प्रिंसिपल्स के साथ हुआ था कार्यक्रम, तो उसमें राज्यानंद संस्थान की तरफ से मैं रहा।
अच्छा अच्छा अच्छा। अच्छा।
पहले भानु भैया ने लिया था तीन दिन, उसके बाद तीन या चार दिन साथ में हुए।
जी जी।
ये बहुत बहुत बहुत
जी जी बढ़िया भैया। चेहरा देखूँगा तो मुझे ध्यान आ जाएगा।
जी जी जी।
जी जी चलिए, अच्छी बात है भैया। नमस्ते भैया।
नमस्ते जी।
हाँ भैया नमस्ते।
नमस्ते। नमस्ते भैया।
भैया मेरे को ये पूछना है ना कि जैसे हर इंसान तो अपने आप को समझदार मान के ही जीता है, और मैं अगर अपने आप को देखूँ तो जब मैं अपने आप को विशेष मानता हूँ तो मैं हो सकता है ओवर इवोल्यूशन कर लेता हूँ, जैसे मैं और मेरी बिटिया, तो उस जगह तो मैं अपने आप को विशेष मानता ही हूँ और समझाता भी ऐसे ही हूँ।
जी। हम्म।
लेकिन जब मैं किसी सामने वाले को विशेष मान लेता हूँ तो या तो मैं अंडर इवोल्यूशन कभी कभी कर लेता हूँ या विरोध में आ जाता हूँ।
जी।
तो ये जो दोनों व्यवस्था है, जब मैं अपने आप को कभी कभी विशेष मान लेता हूँ और जब मैं सामने वाले को विशेष मान लेता हूँ, तो ऐसी कौन सी प्रैक्टिस या ऐसा कौन से कौन सी चीज करें कि मैं एक सामान्य इंसान, मतलब ना ही अंडर एवोल्यूशन हो ना ओवर एवोल्यूशन हो, ऐसा कैसा प्रैक्टिस करें कि ये मतलब आ जाए जीवन में।
जी। जी भैया, तो देखिए इसमें तो मैं भी इतना ही कहूँगा है ना कि होता क्या है कि जैसा अभी हम लोग बात कर रहे थे ना दीदी के साथ कि इस पूरे प्रकृति में देखेंगे तो व्यवस्था है, व्यवस्था में भागीदारी है, उस भागीदारी के तहत बहुत सारी क्रियाएँ हो रही हैं और भागीदारी हो रही है, है ना। तो उस व्यवस्था में देखेंगे तो हमारे शरीर में भी एक व्यवस्था है, हर सेल व्यवस्था है, व्यवस्था में भागीदारी कर रहा है तो शरीर का होना भी हो रहा है, बने रहना भी हो रहा है। तो अब ये क्या है, व्यवस्था है, व्यवस्था में भागीदारी हो रही है, उसके तहत हमारे आसपास चीज़ें हो रही हैं। ये जब हमको ठीक से नहीं दिखता है तो हम जो थोड़ा बहुत करते हैं, हमको लगता है हमारे करने से चीज़ें हो रही हैं। ये जो हमारे करने से चीज़ें हो रही हैं, ये जो भाव आता है ना, ये अपने को विशेष बना देता है, है ना। तो जैसे एग्जाम्पल के लिए आप क्लास में गए, क्लास में बच्चे को कुछ पढ़ाया आपने और उस बच्चे को समझ में आ गया। अब जब समझ में आ गया तो आपकी उसने तारीफ की, दस लोगों के सामने और तारीफ की। अब हमको क्या लग रहा है कि हमारे पढ़ाने से उसको समझ में आया है, हमारा पढ़ाना बहुत कोई विशेष बात है।
अब ये विशेष वाला भाव आ जाता है। जबकि हो ये रहा है कि हमारे पास जो एक्सपोजर था, हमने उसको किसी के सामने रखा है, वो समझ पाया है क्योंकि उसके अपने संस्कार की एक स्थिति है, उसके साथ समझने का कार्यक्रम हुआ है। लेकिन जब हम इस बात को नहीं देख पाते हैं तो हमको लगता है हमारे करने से चीज़ें हो गई हैं। और ध्यान से देखेंगे उसके संस्कार हैं, क्योंकि उसमें कई लोग का कंट्रीब्यूशन रहा होगा, कई लोगों ने और मेहनत की होगी, स्कूल टीचर से लेकर पेरेंट्स से लेकर सबने। उन सबके योग संयोग में उसकी संस्कार की स्थिति ऐसी बनी है कि आपने जो कहा है उसने रिसीव कर लिया है। अब इतना बैकग्राउंड में नहीं दिखेगा तो हमको लगेगा हमारे करने से इसमें गया ये, अब हमें विशेष वाला भाव आ जाएगा। बताइए इतनी बात ठीक लग रही कि नहीं पहले?
हाँ भैया, इतना समझ में आ रहा है कि हम जो बच्चों के सामने प्रपोजल रखते हैं और उस प्रपोजल को समझना या नहीं समझना उसके संस्कार के ऊपर है।
जी।
तो मेरे को इतना समझ में आया कि ये कोई विशेष नहीं है कि आप सही कह रहे हैं।
जी।
कभी कभी ऐसा लगता है ना, जैसे ऑटोमेटा पढ़ाता हूँ कि कभी कभी ऐसा लगता है कि मैंने बच्चों को समझा दिया और उस समय ना पढ़ाते पढ़ाते ही अपने आप में ना एक विशेष का दर्जा आ जाता है।
जी।
तो उसके वजह से क्या होता है कि जो जिस बच्चे को नहीं समझ में आता वो डांट खा जाता है।
जी। जी। वही, अब आप क्या करेंगे, उसका अंडर इवैल्यूएशन कर देंगे।
तो हाँ, ये हो जाता है।
यही तो बात है। नहीं, ये हो नहीं जाता, ये तो कह रहे हैं। <laughs> इसके पीछे का मैकेनिज्म यही है कि हमको लग रहा है हमारे करने से उसको समझ में आया है। अब हमको लगता है हमारे करने से इसको समझ में आ गया तो इसको क्यों नहीं समझ में आएगा।
हाँ जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल।
अब ये हम फंस जाते हैं उसमें, ट्रैप में, है ना।
हाँ, तो क्लास के बाद निकलने ऐसा लगता है मैं विशेष हूँ। तो ये इससे छुटकारा पाना है, ये नहीं समझ में आता।
जी जी। हाँ, उसी के लिए तो ये पूरा प्रक्रिया आपको ध्यान दिलाने का मैंने कोशिश किया कि हमको कुछ क्लियर हुआ है, हम किसी के सामने रख रहे हैं, इतना मेरे हाथ में है, वो रिसीव कर ले रहा है कि नहीं कर ले रहा है, अभी उसके स्थिति पे और उसके जो वातावरण है उस सबके योग संयोग में तय होगा।
हम्म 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 हम्म। जी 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 जी, वो समझ में आया।
तो कर लिया है, कर लिया है तो मेरे ही करने से नहीं हुआ है, उसके पीछे उसका संस्कार और बहुत सारे लोग का सहयोग और जो वातावरण है उसके साथ ऐसा हुआ है,
हम्म हम्म हम्म
है ना। ये हुआ है, ये ध्यान आ जाए, हमने किया है, ये जो है ना हमारे करने से ही हुआ है, हमारे करने से समझ में आया उसके, ये प्रॉब्लम है।
हम्म
ऐसे ही हम बाहर भी करते हैं प्रकृति के साथ भी, तो चीज़ें कुछ हो रही हैं उसमें हम कुछ थोड़ा सा इनपुट कर देते हैं, तो जब हो जाता है तो हमको लगता है मेरे करने से हुआ है।
हम्म,
तो जैसे हमने पेड़ लगाया, दस पंद्रह दिन पानी का ध्यान रखा, अब हमको लगता है हमने पेड़ लगाया है इसलिए निकला है।
हम्म, हम्म।
फिर हम कई लोग को बताते हैं देखो मैंने लगाया था, पंद्रह दिन मेहनत की इसलिए निकला है।
तो जब ये बता रहे होते हैं तो हाँ, वो जो गुणगान कर रहे हैं तो बेसिकली वो बता रहे हैं कि हमने बहुत विशेष काम कर दिया है।
हाँ, उसका गुणगान भी करते हैं। हम्म, सही बात।
बेसिकली देखेंगे इतना ही हो रहा है कि हमने पेड़ को जमीन पे बीज लगाया है, पानी डाला है, अब बाकी प्रकृति के साथ हो रहा है। प्रकृति की एक व्यवस्था है, उस व्यवस्था के सहित उसमें अंकुर निकलना, फिर आगे बढ़ना, वो सब हो रहा है।
हम्म।
है ना? तो ये हो जी,
अच्छा, ऐसे ही भैया जी, ऐसे ही भैया जी दूसरा दूसरा सवाल भी ऐसे ही है कि मैं सामने वाले को विशेष मान लेता हूँ।
वही तो अगर इस बात पे आपका ध्यान नहीं गया है, है ना, तो आप या तो अपना ओवर एवोल्यूशन करेंगे या उसने कुछ कर दिया है, उसके करने से इतना हो रहा है, तो आप उसका ओवर एवोल्यूशन कर देंगे। उसने भी कुछ निश्चित ही काम किया होगा, है ना, लेकिन जब वो कुछ करता है और बहुत सारा होने लगता है तो हमको लगता है इसी के करने से हो रहा है। तो ये हो रहा है और उसमें मैं कुछ कर रहा हूँ, ये दोनों बातें अगर ठीक से बनी रहेंगी अपने में। इसी तरह दूसरे के साथ भी है, वो कुछ कर रहा है और प्रकृति में हो रहा है, इस पर ध्यान बना रहेगा तो फिर हम उसका भी राइट एवोल्यूशन कर पाएँगे, अपना भी राइट एवोल्यूशन कर पाएँगे।
अच्छा भैया जी, फिर विशेष और कृतज्ञता में क्या अंतर होता है?
देखिए, कृतज्ञता का तो मतलब यही है कि अब जो व्यक्ति ने मेरे लिए किया है उनके लिए जो भाव है, तो जैसे पेरेंट्स ने हमारे शरीर का नर्चरिंग प्रोटेक्शन किया है, उनके लिए जो भाव है वो कृतज्ञता का है,
हम्म,
है ना। हमारे स्कूल टीचर ने हमको पढ़ाया लिखाया, नोट्स बनाए, ये सब किया है, उनके लिए कृतज्ञता का भाव है। बहुत सारे लोग अन्न उगा रहे हैं, है ना, उनके लिए कृतज्ञता का भाव है।
हम्म।
और कृतज्ञता को एक्सपेंड करेंगे, पूरी प्रकृति में व्यवस्था है, व्यवस्था में भागीदारी हो रही है, उसके तहत मेरा शरीर बना हुआ है, उसके तहत मैं कम्युनिकेशन कर पा रहा हूँ, फिर पूरी प्रकृति के लिए कृतज्ञता हो जाएगा। तो कितना फैल के देख पाएँगे उतना ही कृतज्ञता का आपका बढ़ता जाएगा। तो अगर ये दिखने लगे कि लोग मेरे लिए कर रहे हैं तो बहुत सारा शिकायत से तो हम ऐसे ही मुक्त हो सकते हैं, है ना, लोगों ने मेरे लिए किया है तो, और जो लोग नहीं भी हैं उन्होंने भी बहुत कुछ करके दिया है। इतने बड़े-बड़े बुक्स लिखी हैं, ग्रंथ लिखे हैं, उसमें चीज़ों को लिखा है, सही मार्ग क्या है, क्या समझना है, क्या समझ के हम सही जी सकते हैं, ये कई लोगों ने लिखकर हमारे लिए छोड़ दिया है। उन सब के लिए भी कृतज्ञता का भाव आएगा। तो जितना आप फैल के देख पाएंगे, आप देख पाएंगे कि कृतज्ञता का भाव का भी एक्सपेंशन है एक, है ना? अभी आप देखिए जब मनुष्य इवॉल्व हुआ इस अर्थ पर, है ना, तो कितने लोगों ने इस बात पे अभ्यास किया होगा कि खेती कैसे करें, कैसे गेहूं को बचाएं, कैसे गेहूं से आटा बनेगा, और कई लोगों ने इसको करते करते हो सकता है अपनी जान भी गंवा दी हो, नहीं समझ में आया होगा कि खाने के लिए क्या चीज़ है मनुष्य की। धीरे धीरे उन्होंने समझा खाने का क्या है, कैसे इसको प्रोटेक्ट करेंगे, कैसे नेक्स्ट जनरेशन के लिए बचेगा। ये सब करते करते आज हम इस स्थिति में आ गए हैं कि बहुत सारी चीज़ें हमको ऐसे ही अवेलेबल हैं। हमारा ध्यान भी नहीं जाता है कि किसी ने इतना सोचा भी होगा कि गेहूँ से कैसे आटा बनेगा, कैसे गेहूँ बनेगा, कैसे उसके बीज प्रोटेक्ट करेंगे। तो कितने लोगों ने एफर्ट लगा के इस परंपरा को बनाया होगा, इस परंपरा को समझा होगा और हमारे लिए चीज़ें बना के रख दी हैं। अब हमारा ध्यान जाता नहीं है, इतना सब लोगों ने करके रखा है हमारे लिए, हमको लगता है हम ही कुछ कर रहे हैं, है ना। तो उतना ध्यान जाएगा तो दूसरों के लिए कृतज्ञता का भाव आएगा, उसके साथ हम भी कुछ कर ले रहे हैं, इतना ध्यान रखेंगे तो अपना सही सही मूल्यांकन कर पाएँगे, है ना भैया? ठीक बात है।
हाँ हाँ बढ़िया भैया बढ़िया।
जी जी
धन्यवाद।
ठीक है, बढ़िया। तो हम लोग ये बात कर रहे हैं कि अब हमारा इस बात पर ध्यान जा रहा है, है ना, ये हमको आवश्यकता के रूप में दिख रहा है कि सहअस्तित्व को समझना, व्यवस्था को समझना, संबंध के साथ भागीदारी को देखना, ये मेरी एक आवश्यकता है। क्योंकि इस पर मैं ध्यान दूँगा तो मेरे में जो अन्यथा निर्णय हो जा रहे हैं मान्यताओं के कारण, वो मान्यताएँ इवेल्युएट होंगी धीरे धीरे। तो अब ये मेरी आवश्यकता बन गया है, ये क्लियर हो गया है। अब इसके अकॉर्डिंग भाव रखना, विचार रखना, और इसको मैं सुनिश्चित कर रहा हूँ हर पल हर क्षण, है ना, चाहे परिस्थिति अनुकूल हो चाहे प्रतिकूल हो, हर पल हर क्षण मैं इसको ध्यान में रख रहा हूँ कि मेरे में अभी क्या भाव चल रहा है ना, मेरे में भी क्या विचार चल रहा है, ये भाव संबंध का है कि विरोध का है, व्यवस्था का है कि अव्यवस्था का है, अव्यवस्था का है तो व्यवस्था क्या है, अब उस पर मैं ध्यान दे रहा हूँ और फिर लौट के देख रहा हूँ अब मेरे में व्यवस्था का भाव है या अभी व्यवस्था का भाव नहीं है। तो इस तरह से बार बार वास्तविकता पे ध्यान दे रहा हूँ, फिर अपने में भाव पर ध्यान दे रहा हूँ। भाव में जब ध्यान दे रहा हूँ तो अभी सेट नहीं हुआ है, इसका मतलब हमारा ध्यान व्यवस्था पर, वास्तविकताओं पर नहीं गया। फिर मैं वास्तविकता पर ध्यान दे रहा हूँ। जितना जितना मेरा ध्यान जाता जाएगा उतना उतना मेरे अंदर जो अन्यथा बना हुआ है वो इवेल्युएट होता जाएगा, और जितना इवेल्युएट होता जाएगा उतने से मुक्त होते जाएँगे और उतने में सही भाव और विचार बनने लगेंगे।
जी जी सर जी नमस्ते भैया।
नमस्ते नमस्ते।
भैया मेरा डर अभी तक ले मेरा डर जा नहीं रहा है कि हम कैसे किसी से बात करें।
जी बताइए।
ये डर मेरा कब निकलेगा? सब कुछ आते हुए मेरा डर लगता है कि हम कैसे आपके पास बात रखें।
नहीं देखिए, मतलब मैं अगर सिंपल भाषा में कहूँ तो वो डर इस बात का है कि मैं कुछ कहूँगा और दूसरा क्या सोचेगा,
जी। जी।
है ना। तो दूसरा क्या सोचेगा, जी, तो दूसरा वही सोचेगा जो उसकी स्थिति होगी संस्कार की।
हाँ, यही डर है जी। जी।
अगर वो संस्कारों में काम कर पाया है, है ना, सही पर ध्यान दे पाया है, तो आपके शब्दों को सुनेगा, शब्दों के पीछे के भाव को समझेगा और उस भाव को समझ के आपको जो हेल्प होना है उसमें सहयोग कर पाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म, जी। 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 जी।
इतना नहीं कर पाएगा तो हो सकता है बात तो सुन ले, आपका सहयोग ना कर पाए।
जी।
दो ही बातें होंगी इसमें।
हाँ। जी ये ये
ये दो ही बातें होंगी, इतना ध्यान में रख के बात करेंगे तो आराम में रहेंगे।
जी। मेरा अंदर से जा ही नहीं रहा है ये डर, जाएगा कब, कैसे जाएगा? आ, किसी के सामने बोलना चाह रहे हैं तो जा ही नहीं रहा है।
देखिए, वही तो बोलना चाह रहे हैं, है ना, लेकिन उसके साथ कुछ और चीजें भी जोड़ रखी हैं आपने।
जी। जी।
वो बोलना चाह रहे हैं, जो बोलना चाह रहे हैं वो एक भाग है, उसके साथ और भी चीजें जोड़ रखी हैं आपने कि बोलेंगे तो सही बोल पाएँगे कि नहीं बोल पाएँगे, है ना, प्रश्न मेरा ठीक होगा कि नहीं होगा, कोई अन्यथा तो नहीं सोचने लगेगा।
जी। जी।
ये जो अपने में भय बना हुआ है ना,
जी।
ये प्रॉब्लम करता है। तो विश्वास से आप देखिए, है ना, कि दूसरे की चाहना भी ठीक है, मेरी चाहना भी ठीक है, इस विश्वास के साथ मैं कम्युनिकेट कर रही हूँ।
हम्म। हम्म।
तो अभी वो विश्वास का भाव नहीं है, कुछ अन्यथा बन जाता है, उससे भय रहता है।
जी।
तो विश्वास से शुरू करिए कि सामने वाला भी चैतन्य इकाई है, मैं भी चैतन्य इकाई हूँ, वो भी सुखपूर्वक जीना चाहता है, मैं भी सुखपूर्वक जीना चाहती हूँ।
मैं
इस सुखपूर्वक जीने में मैं कुछ रख रही हूँ बात,
जी।
है ना, उस जितना ध्यान दिला पाएगा या नहीं दिला पाएगा वो उसकी योग्यता तो है ही फिर। तो विश्वास से स्टार्ट करिए,
जी ठीक।
संबंध से स्टार्ट करिए। जी
ठीक है, नमस्ते सर।
नमस्ते दीदी, नमस्ते।
नमस्ते।
चलिए बढ़िया, तो लास्ट मिनट रह गया है, तो बस मैं इस होमवर्क पर ध्यान दिला दूं आपका, जो हम लोग को हर पल हर क्षण करना है।
जी। जी।
तो अपने भाव के प्रति एक तो हम अवेयर हो जाएं, सजग हो जाएं और देखें कि इस क्षण जो भाव है वो सहज है कि असहज है, सुखद है कि दुखद है, इसका निर्णय कौन ले रहा है, इसका आधार क्या है। अगर भाव असहज है तो फिर वो समझ पर आधारित नहीं है, तो क्लियर ही बात है। तो अपने से पूछ कर फिर देखें, क्या मैं इस क्षण अपने अंदर संबंध का भाव सुनिश्चित कर सकता हूँ, व्यवस्था का भाव सुनिश्चित कर सकता हूँ, सहअस्तित्व का भाव सुनिश्चित कर सकता हूँ।
आप देखेंगे कि जब आपके अंदर संबंध, व्यवस्था और सहअस्तित्व का भाव होता है तो हम आराम में होते हैं, अपनी स्थिति सुखद होती है। यदि इस क्षण संबंध, व्यवस्था और सहअस्तित्व का भाव हम सुनिश्चित कर सकते हैं तो हर क्षण अपने अंदर ये सुनिश्चित कर सकते हैं। तो एक क्षण भी हम ये करके हुए देख पाएंगे तो हर क्षण कर सकते हैं, इतना पोटेंशियल तो हमें बने हुआ है। इसके साथ इस होमवर्क को अगर हम हर पल हर क्षण करते रहेंगे, चाहे परिस्थिति अनुकूल हो चाहे प्रतिकूल हो, तो हमारा ध्यान है ना संबंध, व्यवस्था, सहअस्तित्व पर भी जाएगा और उससे हमारे संस्कारों में क्वालिटेटिव परिमार्जन भी होगा। तो यहीं अभी रोक लेते हैं इस होमवर्क के साथ, फिर हम लोग कल मिलते हैं अपने ऑब्जर्वेशन के साथ। और ये अच्छी बात हो रही है कि अब हम लोग बहुत गहराई से चीज़ों को देख रहे हैं और मेरा भी ध्यान अपने ऊपर काफ़ी जा रहा है, सबका म्यूचुअल ही ग्रोथ हो रहा है इस पूरे प्रोसेस में। ठीक है, तो सभी को नमस्ते भैया।
जी जी भैया, बहुत ही बढ़िया सेशन रहा आज का, मतलब हर दिन की तरह।